आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज समस्त ग्रामवासियों के गुरू श्री शंकर पुरी जी महराज का देवलोक गमन हो गया। गमगीन कर देने वाली इस ख़बर से गुंदवारी सहित आसपास के सब ही गाओं के अनुयाईयों में शोक की लहर छाड़ी। हजारों लोगों की आस्था और विश्वास के प्रती रूप शंकर पुरी जी महराज का बीती रात स्वर्गवास हो गये। वह 75 वर्ष के थे। नहीं आज अपने पैत्रिक गाओं साथुनी में समाधिस्त किया गया। बर्मलीन में सब्चा शंकरपुरों के थे आज गाओं को बूआ हे बहुत सती हुई है समाज को सती हुई है ऑमारे परिवार को सती हुई है बहुत अच्य सदुलीबुते करें की यह जो शंकरपुरी का जन साथोनी पुरोहितान जिला बाड मेर में हुआ था बता दें कि वह पिछले 35 वर्षों से गुंदावाडी गाउं की गराम देवी मा दुर्गा एवं उजली बायोंसा मा के पुजारी के रूप में कारयत थे शंकरपुरी जी महराज के चार पुत्र एक पुत्री दस पौत्र तथा दो प्रपौत्र हैं अपने पीछे अपना पूरा भरा परिवा छोड़ वह शिवधाम के शर्नागत हो गए जैसे ही उनके परलोक सिधारने की खबर आसपास के गाउं में मिली उनके पार्थिव देह का दर्शन करने दर्शनार्थियों की कतारे लग गई पौरी जी में आस्था रखने वाले सभी भक्तों ने अपने प्रतिष्ठान एक दिन के लिए बंद कर दिये दिव लोग गमन के बाद महराज की पार्थिव देह को ओम नवशिवाय की भजनों एवं जैकारों के साथ आकाश को गुनजाय मान करते हुए संत परंपराओं की अनुसार समाधिस्त किया गया इस दोरान कई साधुसंत महंत विप्रतिष्ठित व्यक्ति मौजूद रहे शंकरपुरी जी महराज एक दिन पहले ही गुन्दावाडी से अपने पैतरिक गाउं गए थे और बीती रात को रिदय गती रुकने से ब्रह्मलीन हो गए आपको उता दे कि इस शोग के मौके पर सुदर्शन न्यूज चैनल के राश्ट्रिय समन व्यक डॉक्टर राजकुमार राजपुरोहित ने गहरा दुख व्यक्त किया फिलाल के लिए मुझे दीजे इजासत देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए बने रहे राश्ट्रिय हिंदी न्यूज के साथ जैह हिंदी आप देख रहे हैं राश्ट्रिय हिंदी न्यूज